ड्रास्टिक इंप्रूवमेंट दिखाऊंगा कि यार 10 दिन में कैसे इंप्रूवमेंट होता है। Majority of you what you do is कि अपन एक बढ़िया सी टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लेते हैं, उसमें 25 से 30 टेस्ट की एनरोलमेंट वाला टेस्ट सीरीज ज्वाइन करते हैं और उसके अंदर मतलब हम हार्डली 12 से 15 टेस्ट लिख पाते हैं। यूजुअली बच्चा जब मार्केट में होता है तो यही सोचता है कि थोड़ा सा पढ़ लो और बहुत सारे टेस्ट लिखो। टेस्ट लिखने से ही आपको नॉलेज आएगा, क्योंकि मुझे लगता है कि आंसर लिखने से पहले आंसर सोचना बहुत जरूरी है। She is not coming from IIT और भाई एसआरसीसी या कोई बहुत अच्छे कॉलेज से आते हो, ऐसा नहीं है। देखिए answer writing आपके एकेडमिक बैकग्राउंड के बेसिस पे नहीं डिफाइन होता। मुझे लगता है अगर ये 5 मंथ्स का शेड्यूल हम फॉलो करेंगे then I think so it is very much possible to master the answer writing. Shruti Sharma who scored 490 plus, अगर वो आज के दिन पेपर लिखेंगे तो उनके 15-20 नंबर कम आएंगे। This is the answer after which I have seen कि यार अब हम उस एक 450, 455, 460, अगर एक दो महीने और मेहनत कर लेंगे तो 470, 480 मार्क्स कुछ ऐसी मेहनत के बाद में आ जाते हैं आपके जीएस में। नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप लोग? सो, आपने पोस्ट सिलेक्शंस बहुत सारे टॉपर्स के answer writing सेशंस देखे होंगे कि उन्होंने किन किन फेजेस में क्या किया था, कब उन्होंने answer writing शुरू किया, फुल लेंथ कब लिखना है, कब नहीं लिखना है। आज जो मैं आपका सेशन लेने वाला हूं, नेक्स्ट 15-20 मिनट्स में मैं आपको विद प्रूफ दिखाऊंगा कि the candidates who are right now associated with us, वो स्टार्टिंग डे में किस फेज में थे, एक महीने बाद कहाँ थे और आज कौन सी स्टेज पे हैं। सो, उससे पहले सबसे पहले आज के सेशन में आपको answer writing से रिलेटेड अगर कुछ भी डाउट्स हैं तो डिस्क्रिप्शन में हमने एक लिंक दिया है, आप उस गूगल फॉर्म को फिल कीजिए। I try my level best to arrange Zoom call with you and give you certain tips जो मेरे साइड से हो पाएंगे। बट अभी जो आपको समझना है वो ये समझना है कि ये answer writing को कितना टाइम लगता है सीखने में, सीख भी सकते हैं कि नहीं सीख सकते हैं। एक बच्चे का प्रूफ मैं आपके सामने दिखाने वाला हूं। बच्चे का बैकग्राउंड है, she is a girl, gave 3 attempts, couldn't clear 3 consecutive prelims. यहां मुझसे जुड़ने से पहले उनकी सारी सेल्फ स्टडी ही था। अभी मेरे पास एक qep नामक कोर्स है, उसमें वो बच्ची एनरोल्ड हैं। इससे पहले उन्होंने बहुत सारी answer writing नहीं की थी, बट उनके एक्सपीरियंस को मैं, उनके जो लर्निंग्स हैं उनको प्रूव करने के लिए यूज करूंगा कि कैसे मैं कहता हूं कि 2 से 2.5 महीने के आसपास में हम ठीक ठाक सी answer writing सीख सकते हैं। समझो इसको कि answer writing को कितने पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, कैसे सीखना चाहिए। आप majority of you what you do is कि अपन एक बढ़िया सी टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लेते हैं, उसमें 25 से 30 टेस्ट की एनरोलमेंट वाला टेस्ट सीरीज ज्वाइन करते हैं और उसके अंदर मतलब हम हार्डली 12 से 15 टेस्ट लिख पाते हैं, हो सकता है उतने भी नहीं लिख पाते हों। देखिए, एक तो हो गया कि वो पैसे का वेस्टेज है, दूसरा हो गया कि वो टाइम का वेस्टेज है, वो फियर फैक्टर आता है कि यार answer writing तो मुझे नहीं आएगी। आप एक बार इस प्रोसेस को फॉलो करके देखो, फिर देखेंगे अगर ये फॉलो करने के बाद भी अगर आप में कुछ इश्यूज आ रहे हैं तो फिर तो गूगल फॉर्म है ही, आप लिंक डिटेल्स दो। देखो अपन अगर मैं 5 मंथ्स का टाइम फ्रेम लूं, अगर हम आज के दिन में बैठे हैं अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, फरवरी वाला पार्ट चलो मैं फुल उस टाइम पे एफ एल टीज करता हूं, उसको छोड़ देते हैं। चार महीने के आसपास में आपके पास है जब आप मेंस की प्रिपरेशन कर सकते हैं, even if you are scratch, मतलब अगर आपने ये मेंस 2024 नहीं भी लिखा है, जिन बच्चों ने मेंस 2024 लिखा है उसमें मैं तीन महीने के आसपास में मुझे लगता है कि वो फुल फ्लेज्ड answer writing सीख सकते हैं। सबसे पहले महीने में आपको क्या करना है, आपको फिल करनी है कुछ टेम्पलेट्स, वो टेम्पलेट्स आइडेंटिफाई करनी है। टेम्पलेट के हमने कुछ वीडियोस भी बनाए हैं, बट आप यहां देख सकते हैं कि ये टेम्पलेट होती क्या है। कि अगर मैं ये चैलेंजेस की टेम्पलेट देख रहा हूं तो इसे थ्री पी आई टेम्पलेट करके हम पढ़ाते हैं, जिसके अंदर skill, skill, scale, efficiencies etcetera and all, accessibility, वो कंपोनेंट है जो चैलेंजेस की एक टेम्पलेट है। मतलब कि कोई भी चैलेंज रिलेटेड क्वेश्चन आया, एनएचआरसी के चैलेंजेस क्या हैं, सीबीआई के चैलेंजेस क्या हैं, लोकल बॉडीज के चैलेंजेस क्या हैं, किसी भी इंस्टीट्यूशन का चैलेंज क्या है, तो आपको उसको ब्रेक ब्रेक फॉरगेट अबाउट एक क्वेश्चन का इंट्रो क्या होगा, कंक्लूजन क्या होगा, पार्ट सब पार्ट्स में कैसे तोड़ेंगे, वो भूल जाओ। हमें उस क्वेश्चन का एक पार्ट, बस बॉडी का एक पार्ट, मतलब कि टेम्पलेट्स को ब्रेक करके समझना है कि वो टेम्पलेट कैसे फिल होंगी। तो शुरू का एक महीना तो लगा लो आपको टेम्पलेट फिल करनी है। अप्रोक्सीमेटली हंड्रेड टेम्पलेट्स के आसपास में अगर आप फिल करेंगे तो मुझे लगता है वो इनफ है। कि अगर मैं कुछ 250 300 टेम्पलेट्स के आसपास में देता हूं क्लास में बच्चे को, उसमें से अगर आप हंड्रेड के आसपास में फिल कर रहे हैं, सो आई थिंक सो वो पकड़ आपकी आ जाएगी टेम्पलेट में। अब उस टेम्पलेट में आने के लिए फॉर्मूलाज कैसे ऐड करने हैं, ग्राफ्स कैसे ऐड करने हैं, वो अपने को नेक्स्ट मंथ में करना चाहिए। इस नेक्स्ट मंथ में आपको अलग-अलग फॉर्मूलाज, अब ये फॉर्मूलाज होते क्या हैं, जैसे एक प्रैक्टिस शीट है बच्चे की, जैसे ये है, तो ये मैंने कभी इन बच्चे को, अ, जनरल स्टेट ऑफ इकोनॉमी के लिए कुछ फॉर्मूला लिखने को बोला होगा कि आपको फॉर्मूलाज यूज करने हैं। Now these formulas is a new innovation which you can use in body. Just after introduction कोई एक माइक्रो डायग्राम फॉर्मूला बना सकते हो, बहुत ही पॉजिटिव है, तो एज ए वे फॉरवर्ड की तरह आप इसको यूज कर सकते हो। तो ये एक नया इनोवेशन फॉर्मूला वाला, या फिर साइड में जो ग्राफ बनाने हैं, मैं आपको आगे दिखाऊंगा वीडियो में कि कैसे आप अलग-अलग ग्राफ्स बना सकते हैं, उसकी मास्टरी करने के लिए। अब मैं ये सारा मीन्स बता रहा हूं, फ-, first paper, second paper, third paper, fourth paper, सब मिलाओगे आप तो करीब करीब आपको एक महीना लगेगा फॉर्मूला और ग्राफ वाले पार्ट के लिए। थर्ड मंथ में आपको सिंगल सिंगल क्वेश्चंस लिखने चाहिए, जो भी मैं आपको दिखाऊंगा, ड्रास्टिक इंप्रूवमेंट दिखाऊंगा कि यार दस दिन में कैसे इंप्रूवमेंट होता है answer writing. qep के बैच टू की बच्ची है जिनकी आज मैं कॉपी, जिनकी केस स्टडीज, ऐसी वेरियस केस स्टडीज मैं आपके साथ में लेके आने की कोशिश करूंगा, जो बच्चे पिछले ढाई तीन महीने से answer writing सीखना चाह रहे हैं, जो सीख रहे हैं, किस स्टेट में वो प्रेजेंट डे में बैठे हैं, किस स्टेट में उनका इंप्रूवमेंट हुआ है। नेक्स्ट मुझे लगता है फोर्थ मंथ में आपको पांच से दस क्वेश्चन के काफी सारे टेस्ट देने चाहिए। फिफ्टीन प्लस टेस्ट मुझे लगता है आपको देने चाहिए, मतलब every alternate days you should write five to ten questions. और लास्ट फिफ्थ मंथ में मुझे लगता है कि आपको एफ एल टीज देने चाहिए। बहुत सारे एफ एल पर्सनली मैं नहीं सजेस्ट करता हूं, बट मुझे लगता है आठ एफ एल टीज आपको देने चाहिए, एक एवरी वीक में एक, वन टू थ्री फोर और एक मॉर्निंग इवनिंग मॉर्निंग इवनिंग वाला स्लॉट। ये मेरे हिसाब से जो मेरा एक्सपीरियंस है answer writing का, मुझे लगता है अगर ये फाइव मंथ्स का शेड्यूल हम फॉलो करेंगे then I think so it is very much possible to master the answer writing. अब ये मैं बोल क्यों रहा हूं, मैं आपको प्रूव करता हूं कि ये कैसे होता है। अब देखो, सबसे पहले तो कुछ आपके पास में कंटेंट बना होता है। सो फर्स्ट मंथ में जो आपका कंटेंट बना है उसमें थोड़ा एनरिच करना, फैक्ट फिगर याद करना, कंसेप्ट समझना, थीम्स करना, वो पैरेलली चलते रहना है। एक आदत बना लो बच्चों कि जब भी आपको कोई फैक्ट दिखे उसको ग्राफिकल फॉर्मेट में आपको चेंज करके लाना है। This is new thing. आप, आप ट्रस्ट मी, अगर सिम्मीकरण आज 2020 बैच की बच्ची हैं, अगर आज वो आंसर सेम 2020 वाला आंसर आज लिखेंगे जीएस के, तो उनके 50 नंबर कम आएंगे। नेक्स्ट बैच में शुभम था, अगर शुभम सेम जीएस का पेपर लिखेगा उसके भी 40-50 कम आएंगे। श्रुति शर्मा हु स्कोर्ड 490 प्लस, अगर वो आज के दिन पेपर लिखेंगे तो उनके 15-20 नंबर कम आएंगे, 25 नंबर कम आ सकते हैं, बिकॉज कंपटीशन उसी रेट से बढ़ रहा है। सो, अगर मेजॉरिटी ऑफ द कैंडिडेट्स के आंसर भी श्रुति जितने अच्छे हो जाएंगे तो इवैल्यूएटर को वो वाव इफेक्ट नहीं आएगा आपकी आंसर कॉपीज में। सो, ये न्यू थिंग्स हैं answer writing की जो आपको सीखना है, इनकॉर्पोरेट करना है, और ये सिर्फ किसी के सिखाने से नहीं होगा, वो आपको एवरीडे आंसर्स में जब भी आप टेम्पलेट लिख रहे हैं, आंसर्स लिख रहे हैं, उसमें इनकॉर्पोरेट करना पड़ेगा। तो ये सारे न्यू इनोवेशंस जो हैं वो आप, आप the moment you see a fact आप ग्राफ बनाने की सोच लो कि कैसे डिफरेंट डिफरेंट छोटे छोटे डायग्राम्स आप बना सकते हो। ये आपका आज का होमवर्क हो गया। नेक्स्ट जिस बच्चे की मैं स्टोरी शेयर करना चाह रहा हूं, she enrolled into quality enrichment program, जिसमें हम टेस्ट सीरीज साथ में देते ही हैं, 22 टेस्ट हैं उसके साथ वाले। सो, उन्होंने मुझसे मिले थे, बैच वन के बच्चे हैं, I think जुलाई फर्स्ट वीक से उनका क्लासेस स्टार्ट हुआ था। सो, जब वो आए थे तो यूजली बच्चा जब मार्केट में होता है तो यही सोचता है कि थोड़ा सा पढ़ लो और बहुत सारे टेस्ट लिखो, थोड़ा सा पढ़ लो और बहुत सारे टेस्ट लिखो। टेस्ट लिखने से ही आपको नॉलेज आएगा। अनफॉर्चुनेटली मैं बहुत, अ, इस फिलॉसफी को या इस प्रोसेस को बहुत अच्छा नहीं समझता हूं, क्योंकि मुझे लगता है कि आंसर लिखने से पहले आंसर सोचना बहुत जरूरी है, आंसर की ब्रेनस्टॉर्मिंग बहुत जरूरी है। बिकॉज जैसा मैंने आपको बताया कि ये answer writing वाला फेज है ना, अगर मैं इसको टाइम फ्रेम में कहूं क्वालिटी, तो पहले क्वालिटी तीन महीने ऐसे जाती है, फिर ऐसे जाती है। मैं आपको शो करूंगा कि कैसे शुरुआत के दो तीन महीने में आपको लगता है यार पता नहीं, समझ नहीं आ रहा है कि सही आंसर लिख रहे हैं, खराब आंसर लिख रहे हैं, कैसा आंसर लिख रहे हैं। But the moment you will reach to ये वाला पार्ट ना, को एक क्वेश्चन लिखने के स्टेजेस में आ जाते हो, उसके बाद आपके answer writing की क्वालिटी ड्रास्टिकली इंक्रीज होती है। अब अगर मैं आपको एक आंसर दिखाऊं, सपोज कीजिए ये आंसर है आपके पास में, Nature of economic growth in India recent times etcetera, ये क्वेश्चन आया। इंट्रोडक्शन लिखा है बच्ची ने, बहुत अच्छा इंट्रोडक्शन नहीं है फैक्चुअली, मैंने अब चेंजेस आएंगे, अभी कंटेंट तो सेकंड स्टेज पे आता है, बट आप ये स्टेजेस देखिए आज के स्टेज। मैं एक महीने बाद फिर सेशन लूंगा आपके साथ यूट्यूब पे, जब बताऊंगा कि इस बच्ची का स्टेटस रिपोर्ट एक महीने बाद और कहां पहुंच गया है। ये अपन लिविंग देख रहे हैं ना, टॉपर स्टॉक यूजुअली सेशंस के बाद में होती है, हम अभी वो बनते हुए आंसर्स इंप्रूव होते हुए वो वाली स्टोरी देख रहे हैं। Academy industry mismatch, keyword based heading, restrictive labour law, keyword based heading, wastage of demographic dividend, keyword based hedging, stagnated manufacturing, aspirational gap, paradox of high skill technological driven. एक पॉइंट, एक एग्जाम्पल, एक लाइन, एक एग्जाम्पल, दो लाइन, दो लाइन, दो लाइन, फिनिश एंड ऑल। आपको ये समझना है कि इस क्वालिटी का आंसर आने के लिए कितना टाइम लगता है और कैसे वो बच्चा यहां पे पहुंचा है। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट फेज में। व्हेन शी मेट, जुलाई के स्टार्टिंग वीक में उन्होंने सोचा कि मैं आंसर लिखना शुरू कर देती हूँ, क्लासेस तो चल ही रहे हैं। Although I told the whole class कि अभी से आप फुल लेंथ के टेस्ट, सेक्शनल जो हम एमएमपी में देते हैं, नॉट फुल लेंथ, दस टेस्ट का जो सेट होता है वो मत लिखो, आप थोड़ा टाइम दो मुझे, मैं वैल्यू एडिशन कराऊंगा उसके बाद में लिखेंगे। बच्ची ने कुछ फिफ्टींथ ऑफ जुलाई को फर्स्ट टेस्ट दिया होगा, उसमें आप देख रहे हो कि इंट्रो ठीक है, पॉइंट जनरेशन वाला पार्ट ठीक है, बट इसमें वैल्यू एडिशन नहीं है। मतलब this is just a single line ना यार, reduce poverty and inequality, addresses climate change, there is no substantiation, there is no keyword, there is no sub headings वाला पार्ट के लिए। बट उन्होंने अपने सात आठ नौ पॉइंट लिखे, सेकंड क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन लिखा, सेकंड क्वेश्चन लिखा और खत्म हो गया। She couldn't write the whole test. अपन दस में से सिर्फ दो क्वेश्चन लिख के आ रहे हैं, फिर अपन गिव अप कर चुके हैं, चलो ठीक है कोई बात नहीं। Then she again gave one more test, वो उन्होंने लिखा ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अगस्त को। अब सत्ताईस अगस्त वाले में पहले वाले से तो इंप्रूव है, but she was able to complete only. अब अगर आप लेजिबिलिटी वाइज देखेंगे, सो लेजिबिलिटी में there are too many words, verbosity है यहाँ पे बहुत सारी, और इस वर्बोसिटी की वजह से क्या होगा कि आपका पेपर पूरा नहीं होगा, इवैल्यूएटर का इंटरेस्ट नहीं आएगा। तो जो 75 वर्ड्स पर पेज लिखना होता है वो प्रिंसिपल इसमें फेल हो रहा है। फिर इस बार वो चार क्वेश्चंस कंप्लीट कर पाए शायद दस में से। अब फिर नेक्स्ट स्टेज आता है व्हेन शी मेट मी कि सर ये तो हो गया, अब ये हो नहीं पा रहा है। ऑफलाइन की बच्चे थी तो टीचर का ठीक ठाक से एक्सेसिबिलिटी रहती है मेरी ऑफलाइन वाले बच्चों के लिए तो स्पेसिफिकली। ऑनलाइन में भी हम कोशिश करते हैं, एक जूम कॉल भी है अभी, बट ऑफलाइन वाले बच्चों के लिए हम कोशिश करते हैं एक्सेसिबिलिटी आफ्टर द क्लास रहती है। Then she met me, then she said कि सर ये वाला काम नहीं हो रहा है, suggest me something. I suggest sir ये आंसर लिखना बंद कर दो एकदम, हम शुरू करेंगे टेम्पलेट फिलिंग से। तो अब यहां से उनका टेम्पलेट फिलिंग स्टार्ट होता है कि यहां इन्होंने फर्स्ट टेम्पलेट लिखा, इसमें थ्री पी आई का टेम्पलेट लगा था, यहां लिख रहे हैं हम। तो आप देखेंगे कि जब हम टेम्पलेट लिखते हैं ना तो quality of answer drastically improve हो जाता है। आपको और कुछ नहीं सोचना ना, आपको सोचना नहीं है इंट्रो क्या है, आपको सोचना नहीं है कंक्लूजन क्या है, कितने पार्ट्स में आंसर को तोड़ना है। तो यहां आप धीरे धीरे इंकॉर्पोरेट करेंगे वैल्यू एडिशन। यहां आपको फॉर्मूलाज ऐड करने हैं, यहां ग्राफ ऐड करने हैं। तो ये आप देखेंगे कि फर्स्ट टेम्पलेट, सेकंड टेम्पलेट उन्होंने सेम ही थ्री पी आई पे लिखा है।
बट इसमें भी कमी है। कमी क्या है? आप हमेशा जो डायग्राम है, जो ग्राफ है, वो लास्ट में बना रहे हो। इसका मतलब आप आर्टिफिशियली ग्राफ बनाने की कोशिश कर रहे हो लास्ट मोमेंट पे जब आपको याद आ रहा है। तो उन्होंने ये टेम्पलेट्स फिल किए जो हम क्लास में फिल कराते हैं। यहाँ भी देखेंगे कि जो पॉइंट है वो बहुत बड़े बड़े हैं। इट इज नॉट लाइक एक लाइन वन एग्जाम्पल, यहाँ दो दो तीन तीन लाइन और एग्जाम्पल्स वाला पार्ट चल रहा है। फिर वही डायग्राम लास्ट मोमेंट पे आ रहा है। फिर नेक्स्ट टेम्पलेट जनरेशन में अब यहाँ थोड़ा इंप्रूवमेंट स्टार्ट होता है जब आपको पॉइंट लिखने के साथ ही याद आ जाता है कि मैं अभी यहाँ ग्राफ बना सकता हूँ, यहाँ ग्राफ बना सकती हूँ एटसेट्रा। ये वाला पार्ट सेकंड स्टेज में हुआ। Then I gave the homework कि भाई साहब अब आप लोगों को फॉर्मूलाज सोचने हैं। तो इसके बाद एक एक्सरसाइज हुई चार पांच छह दिनों की थीम वाइज जो हम फॉर्मूलाज कराते हैं कि अब आपको फॉर्मूला ही फॉर्मूला सोचना है बस। फिर हर थीम में जो मैं क्लास में इन क्लास answering कराते हैं कि भाई आपको एक टेम्पलेट फिल करनी है, उसमें मुझे एक फॉर्मूला चाहिए, एक ग्राफ चाहिए। वो कुछ सात आठ दिन चलता है। तो अब हमने ये स्टेज क्रॉस कर ली, मोटा मोटी दो महीने हो गए हैं हमारे पास में। अब आता है थर्ड स्टेज, जिस स्टेज पे अभी वो बच्चे हैं सिंगल आंसर्स में, और उसके सिर्फ पांच या छह दिन के आंसर दिखाऊंगा मैं आपको। ये सिंगल आंसर है जो हम करंट अफेयर्स बेस्ड वाला पार्ट करा रहे हैं। यूज ऑफ इंटरनेट उन्होंने लिखा है, तो यहाँ जगह छोड़ दी, यहाँ जगह छोड़ दी, ये वाले पॉइंट्स लिखे हैं one two three four five six seven. Template के बाद जब हम आंसर सिंगल आंसर में स्विच करते हैं तो कुछ दिन लगते हैं अपने को उसको मास्टर करने में। तो मैं कहूंगा कि ये बहुत अच्छा आंसर नहीं लिख पाया बच्चा, फर्स्ट वाला पार्ट खत्म हो गया। फिर नेक्स्ट ये सेकंड स्टेज में आता है। अब ये वो आंसर्स हैं, S H Gs and all, untapped power house, बढ़िया इंट्रोडक्शन है, 1.2 करोड़ हेल्पिंग 12 करोड़ इंडिविजुअल्स, एवोल्यूशन दिखाया है, रोल्स प्लेड वाला दिखाया है। बट अभी भी ना उसमें एक हल्की कमी है जो मैं उसको बता रहा हूं। वो कमी ये है कि अभी भी आपके पॉइंट्स दो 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 लाइंस में और एग्जाम्पल्स दो में और एग्जाम, थोड़ी वर्बोसिटी है जो हमें और काटनी है अभी। हर दिन हम छोटे छोटे पार्ट्स पे काम कर रहे हैं, ठीक है। अब ये प्रेजेंट स्टेज चल रहा है हमारी प्रिपरेशन का। सो अब नेक्स्ट वाले में ग्राफ बना पाए, ये बना पाए एंड ऑल करके, बट यहां भी अपने को फॉर्मूला सा नहीं मिल पाया, वो एक कमी है। Every day we are working upon those small small things. अब यहां आते हैं, अब ये आया एक माइक्रो डायग्राम आया, मैंने इसको बोला इसको लेफ्ट लाइन करके बनाएंगे। अब ये कॉजेज ऑफ फूड, अब धीरे धीरे इन सब हेडिंग्स में कीवर्ड्स आने स्टार्ट हुए, जिसको मैं बोलता हूं कि एकेडमिक कीवर्ड्स की मास्टरी करनी है। एकेडमिक कीवर्ड्स अपने को सीखने, इतना ब्रेक डाउन करना है कि rather than saying in in a normal English word अपने को एकेडमिक कीवर्ड्स डालने हैं। Rather than saying a small size land holding, अपने को लिखना हैंडकरचीफ साइज लैंड होल्डिंग। इंफ्रास्ट्रक्चर में चैलेंजेस हैं उसकी जगह लिखना इंफ्रास्ट्रक्चर बॉटलनेक्स या infrastructure deficit, deficiency of infrastructure. तो वो कुछ कुछ धीरे धीरे टॉपिक वाइज में हम कुछ एकेडमिक कीवर्ड्स का कंपोनेंट कवर करते हैं। ये लिखा है। फिर बच्ची ने इस, इस वाले आंसर में कंटेंट के लेवल पे काफी इंप्रूवमेंट किया, स्ट्रक्चर वाला लेवल अभी भी नहीं आया है। फिर ग्राफ्स आए हैं, दो फिगर्स आए हैं, फॉर्मूलाज आए हैं, वो आपको दिख रहा है, और कंक्लूजन आया है। एक, एक अबव एवरेज आंसर के स्टेज पे अब हम चले गए हैं। अब ये लास्ट आंसर मैं आपको दिखा रहा हूं, सेकंड लास्ट एक और आंसर दिखा रहा हूं। अब आपको ये आंसर देखना है यार ना, this is the answer after which I have seen कि यार अब हम उस एक 450, 455, 460, अगर एक दो महीने और मेहनत कर लेंगे तो 470, 480 मार्क्स कुछ ऐसी मेहनत के बाद में आ जाते हैं आपके जीएस में। इंट्रोडक्शन खराब है, 7% ग्रोथ रेट है तो आपको डेटा कुछ और देना चाहिए था रादर देन 3%। कंटेंट वाला है, इसमें काम कर रहे हैं हम अभी। फिर अब आप अब उनके कीवर्ड्स देख लिए कि persistent issues related to employment, academia industry mismatch, restrictive labour, ये सब टेम्पलेट लगा के लिखे हैं। इनके पॉइंट तभी जनरेट हो रहे हैं। आप सोचिए एक हेडिंग में अगर आपको 9 पॉइंट जनरेट करने हैं, आप एग्जाम में सोच ही नहीं सकते। आपको थ्रू टेम्पलेट वो जो अपन ने फर्स्ट मंथ में प्रैक्टिस किया है उसी को रेप्लिकेट करना है सेकेंड मंथ के बाद। इसीलिए मैं कहता हूं कि वो ना एक, एक प्रोसेस है, अगर वो प्रोसेस फॉलो नहीं होगा तो आप में वो स्किल नहीं आएगी, और स्किल लाने के लिए ट्रेनिंग करनी पड़ती है, और ट्रेनिंग का करेक्टरिस्टिक ही होता है कि आपको एक प्रोसेस फॉलो करना पड़ता है। ये वो प्र-, अब आप सीधा तीसरे महीने में नहीं कूद सकते हैं, सीधा दूसरे महीने में नहीं कूद सकते हैं आपकी अब मैं सेकंड मंथ में आ गया हूं अब मैं कर लूंगा, नहीं। देखो भाई शुरुआत तो वही टेम्पलेट से करना है, वही formulas, graphs, value addition, keywords, academic keyword से करना है, सिंगल सिंगल क्वेश्चन में करना है। आप जहां भी छूटते चले जाएंगे ना वहां आपका लॉस होता चले जाएगा। अब आप मुझे ये बताइए कि वो बच्चा जो जुलाई मिड में शुरू किया answer writing, अगर सितंबर एंड अक्टूबर फर्स्ट वीक में यहां बैठा है तो हम दिसंबर में किस वीक में बैठे होंगे, और कैसे नहीं होगा इन बच्चों का सिलेक्शंस। ये तो सिर्फ एक साइंटिफिक प्रोसेस है answer writing का, जिसको अगर हम ढाई तीन चार महीने के आसपास में एक प्रोसेस के थ्रू गुजार दें किसी भी बच्चे को, she is not coming from IIT और भाई एसआरसीसी या कोई बहुत अच्छे कॉलेज से आते हो, ऐसा नहीं है। देखिए answer writing आपके एकेडमिक बैकग्राउंड के बेसिस पे नहीं डिफाइन होता। अब इसमें क्या एकेडमिक बैकग्राउंड आएगा, परसिस्टेंट इशू, नॉर्मल बीए वाला बच्चा भी अगर ये सीख ले, एकेडमी या इंडस्ट्री मिसमैच, मतलब वो एकेडमिक कीवर्ड्स अगर वो सीख लें, सेम ही है ना, there is no English here. वो जो बच्चों में होती है ना कि इंग्लिश नहीं आती, इसमें इंग्लिश है ही नहीं। Restrictive labour law, inflexible hire and fire, अब इसमें there is no English in it. ये हैं वो श्रुति शर्मा टाइप्स के आंसर्स या उस डायरेक्शन के आंसर्स जहां पे आप हर पॉइंट के बाद एक एग्जांपल लिख रहे हैं, फैक्ट फिगर लिख रहे हैं, सब हेडिंग से लिख पा रहे हैं एटसेट्रा। एस्पिरेशनल गैप तो बीच में हल्का सा डायग्राम यही बना दिया है, ये पॉइंट्स हैं, आप ग्राफ बना रहे हो, गवर्नमेंट इनिशिएटिव लिख रहे हो, 1% डेटा भी यूज किया है इसने, और फाइनली ये फॉर्मूला डाल दिया। ये तो भाई प्रूव्ड है ये, this is not when I usually say in the class, या जब बच्चों को बोलते हैं कि नहीं हम पहले प्रिडिक्ट कर सकते हैं, मेहनत करके answer writing सीख सकते हैं।
आपको अगर answer writing सीखना है तो यही प्रोसेस है, खुद से कर लीजिए। आउटसोर्स करना है तो हम जैसे टीचर्स मिल जाएंगे आपको जिनको आप आउटसोर्स कर सकते हो। लेकिन अगर समझना है answer writing से रिलेटेड कुछ भी, कोई भी और डाउट्स हैं, सो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दिया है। ये मैं कोई कोर्स पर का प्रचार प्रचार नहीं कर रहा हूं, मेरी तरफ से वो वाले सेशंस हम फ्री ही कराएंगे, बट ये पेड स्टूडेंट है, मैं पहले बताता हूं आपको। She is my qep batch 2 student and I will have various sessions of different life journeys of other candidates as well. और पांच छह सेशन करूंगा मैं यूट्यूब पे नेक्स्ट 1 मंथ में कि जब बच्चे जुड़ रहे हैं तो किस स्टेज पे हैं और आगे जाके कहीं हैं। बट ट्रस्ट मी, अगर आप 5 से 6 घंटा टीचर को दे सकते हो या मुझे दे सकते हो, तब तो आपकी answer writing इंप्रूव हो सकती है। बिकॉज वो ना आपको होमवर्क करके लाना पड़ेगा। It can not be like कि हमने दे दिया होमवर्क, हमने 10 फॉर्मूला क्लास में बता दिया और बोला भाई 5 खुद से समझना, बिकॉज आपको रियल टाइम में फॉर्मूलाज बनाने हैं। सो वो अगर मैं 2 घंटे क्लास में आपको पढ़ा रहा हूं और आप घर जाके अगर उसको 2 घंटे नहीं देंगे, सीख नहीं पाएंगे, लेकिन कर सकते हैं। ये आपके सामने है, ये वो बच्चा है, ये मैं ऐसा तो है नहीं कि प्रीवियस टॉपर्स की कॉपी उठा के दिखा रही, ये किया वो किया और टॉपर होने के बाद ये answer writing इंप्रूव्ड है। इवैल्यूएटर नहीं जानता इस बच्ची का नाम या आपका नाम या किसी और का नाम, इवैल्यूएटर को दिखती है कॉपी। उस कॉपी में अगर आंसर अच्छे हैं तो आपका सिलेक्शन होगा, नहीं अच्छे हैं तो नहीं होगा, फिनिश है, डिस्कशन खत्म हो जाता है यहीं। सो अगर आपको answer writing से रिलेटेड कुछ भी डाउट्स हैं, सेशंस हैं या कुछ और चाहते हैं तो आप फॉर्म फिल कर दीजिएगा। मैं एक नॉर्मल जूम सेशंस आप लोगों के साथ में ले लूंगा। उन सेशंस में जितना मुझे आता है उतना मैं आपको समझाने की कोशिश कर लूंगा। But understand this fact, answer writing is not that challenging जितना आप समझते हो। ये आंसर से शुरू होके और इस आंसर तक पहुंचने में इसको 2.5 महीने लगे हैं। अगर 2.5 महीने और ये बच्चा ऐसा ही मेहनत करता रहा तो सोचो हम किस स्टेज पे पहुंचेंगे। Then maybe we will create a history जहां किसी बच्चे के 500 आएंगे जीएस के अंदर। कोशिश करते हैं, होप सो। ठीक है, फिर नेक्स्ट सेशन में किसी और बच्चे की स्टोरी के साथ में मिलते हैं। Thank you so much.